आज दिन है बुद्वार का दिनांक 14 दिसंबर 2000 बाई कृष्ण पक्र, हिंदू मास पौश, तिथी शष्टी, नक्षत्र अशलेशा रहेगा, आज का योग है विश्कुम्ब और कर्ण बनिच रहेगा, आज के खास दिन पर सूर्य व्रश्चिक राशी में रहेगे और चंद पूर यात्रा टाल दे, तो आज का महा उपाय है आज बप्पा को दुर्वा अर्पित करे, तो चलिए फ्रेंज सब बात करते हैं राशी फल की, राशी फल में सबसे पहली राशी है मेश यानि एरिस, मेश राशी वालो आज लोगों को समय दे पाना कठिन होगा, अपनी ज चाओं को ठीक से समझे, कमरदर्थ हो सकता है, मितुन राशी वालो आज आलस और तनाव हो सकता है, काम सही समय पर पूरे होते जाएंगे, इम्म्यूनिटी स्ट्रॉंग बना कर रखें, करक राशी वालो अचानक किसी यात्रा का प्रोग्राम बन सकता है, नौकरी पेशा ल पर जाने से परहेच करें, करन्या राशी वालो आज दिल की बजाए दिमाग से फैसला ले, किसी रिष्टेदार का घर बे आगमन हो सकता है, खासी सुखाम की दिक्कत रह सकती है, तुला राशी वालो आज दिन की शुरवात अच्छी होगी, भैतरीन संपर्क भी बनेंगे धैरे और सयम से हर काम को करें, धकान और कमजोरी रहेगी, प्रश्चिक राशी वालो अपनी शमता और योकिता को पहचाने और आगे बढ़ें, आर्थिक स्तिती में भी सुथार आएगा, योगा और एक्ससाइस पर अधिक ध्यान दे धनु राशी वालो पिछले कुछ समय से चल रही परिशानियों से राहत मिलेगी, ओफिश्यल यात्रा पर जा सकते हैं, डाइविटी संबंदी नियमित जाज करते रहें मकर राशी वालो मनुरंजक कतिविथियों में भी समय व्यतीत होगा, पती पतनी के आपसी संबंदों में मधुर्ता रहेगी, आत्मबल में कमी आ सकती है कुम्ब राशी वालो आज किसी भी काम को करने से पहले सोच ले, दामपत्ती जीवन में सुकून और शान्ती की इस्तिती रहेगी, उचित आहाल ले मीन राशी वालो किसी धार्मी कत्वा मनुरंजक यात्रा का भी प्रोग्राम पन सकता है, जल्दबाजी में कोई भी निर्ड़े ना ले, खुद के स्वास्त के प्रती सचक रहे इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में शरूर बताएं धन्यवाद